Students, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं हिंदी विषय की कार्यपत्रिका के बारे में। पर इसके पहले बता दूं, आप डेली और वीकली दोनों तरीके से विन हो सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे प्राइसेस को, बस उसके लिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, फुल वीडियो को वॉच करते हुए कमेंट करो। साथ ही साथ इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करो। जो बच्चा ऐसा काम पूरे वीक करेगा उसे वीकली विनर, और जो बच्चा ऐसा काम क्या है डेली करेगा उनमें से तीन बच्चों को क्या है हम लेंगे जिनके कमेंट हमें सबसे ज़्यादा बस लगेंगे, उन्हें डेली विनर का प्राइज़ मिलेगा। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। ये worksheet नंबर 42 है, तिथि सत्रह बारह दो हज़ार इक्कीस, कक्षा छः, और यहाँ पर आपको अपना नेम, यहाँ अपनी टीचर का नेम लिखना है। इसमें क्या दिया गया? प्यारे बच्चों, पिछली कार्यपत्रिका में हमने विष्णु प्रभाकर द्वारा लिखी गई एकांकी ऐसे ऐसे के कुछ भाग पढ़े, जिनमें हमने जाना कि मोहन नाम का एक बालक है जो ऐसे ऐसे नाम की बीमारी से पीड़ित है, परंतु उसके माता-पिता को कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि यह कैसी बीमारी। चलिए आगे पढ़ते हैं और जानते हैं कि कौन-कौन, यह कौन सी बीमारी है। तभी फ़ोन की घंटी बच्ची बजती है। मोहन के पिता उठाते हैं। पिता, यह चार तीन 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 दो है। जी जी हाँ, बोल रहा हूँ। कौन? डॉक्टर साहब। जी हाँ, मोहन के पेट में दर्द है। जी हाँ, जी नहीं, क्या तो कुछ नहीं, बस यही कह रहा है कि बस। जी नहीं, गिर भी नहीं है, ऐसे ऐसे होता है बस। जी ऐसे ऐसे होता है बस। जी ऐसे ऐसे होता है। यह ऐसे ऐसे क्या बोला, मुझे कुछ मुझे नहीं आता। जी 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 हाँ, चेहरे में एकदम से सफ़ेद हो गया है और नाचता नाचता फिरता है। जी नहीं, दस्त तो नहीं आए? जी हाँ, पेशाब तो आया था। जी नहीं, रंग तो नहीं दिखा? बस कह तो अब देख लेंगे। अच्छा जी, ज़रा जल्दी आएँ। अच्छा जी, बड़ी कृपा है। फ़ोन का चौक रखते हुए डॉक्टर साहब चल दिए हैं, पाँच मिनट में आएंगे। पड़ोसी के लाल दीनानाथ का प्रवेश। मोहन जोर से कराता है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। ऊपर दिए गए अंश को पढ़ते हुए महत्वपूर्ण पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एकांकी ऐसा ऐसे एकांकीकार कौन हैं? तो जो इसके एकांकीकार हैं बेटा वो कौन है? तो विष्णु प्रभाकर जी हैं। इसका आंसर आप लिख लीजिएगा, ठीक है। ये आंसर नंबर वन हो जाएगा। इसके बाद क्या हो जाएगा? अगला प्रश्न, मोहन को ऐसे ऐसे कहाँ हो रहा है? तो पेट में। चेहरे सफ़ेद हो जाना मुहावरे का अर्थ लिखकर उसका वाक्य में प्रयोग करें। तो चलिए इसका उत्तर जो है मैं आपको लिखकर दिखाता हूँ। तो बच्चों इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा अर्थ बहुत अधिक घबराना। वाक्य, मोहन डर के कारण चेहरा सफ़ेद हो गया, ठीक है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया है। तो बच्चों अगला प्रश्न क्या है?
नाचता नाचता फिरता है, जी नहीं, दस्त तो नहीं आया, तो किसने कहा? तो किसने कहा था बेटा ये चीज़? ये चीज़ कही है डॉक्टर ने। तो लिख लीजिएगा डॉक्टर ने। आगे देखिए क्या दिया गया है, ऊपर गद्यांश में आई सभी संज्ञाओं को छांटकर लिखिए। तो चलिए ऊपर देखते हैं और संज्ञाओं को छांटते हैं। देखिए सबसे पहले संज्ञा क्या है? डॉक्टर, फिर क्या है? मोहन, ठीक है, डॉक्टर हो गया, मोहन हो गया। इसके बाद क्या है? पिता, ठीक, इसके बाद लाल दीनानाथ, ठीक है, इसके बाद ये जो है आपके क्या हो गए? संज्ञा शब्द हो गए, इन्हें छांट कर आपको लिखना है। तो अब इसे एक अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा, ये जो है सफ़ेद, ठीक है, ये भी आप अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। ये सभी शब्द क्या हैं? संज्ञा हैं और इस गतिविधि के उत्तर हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा इस गतिविधि में आपको लिखना है। पहले आप प्रश्न लिख लेना ये वाला, उसके बाद ये संज्ञा शब्द लिख लेना। आगे आपकी कार्यपत्रिका क्या होती है यहीं समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताएं, वीडियो लाइक करें, चैनल subscribe करें, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करें।